हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में आप जानेंगे कि टांगों में दर्द होना, झंझनाहट होना और ये किस चीज़ का संकेत होता है, इससे क्या ये पता लगाया जा सकता है कि ये लड़का होने का लक्षण होता है, लड़की होने का लक्षण होता है। काफ़ी सारी महिलाएँ जो हैं उनकी बहुत सारी क्वेरीज होती है, बहुत सारे डाउट होते हैं जिनको आज इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाली हूँ। उनके डाउट को दूर करने के लिए पूरा डिटेल्स में बात करूँगी, आपको रीज़न भी बताऊँगी और आपको उपाय भी बताऊँगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और वीडियो पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पास में जो घंटी उसको दबाकर ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा। ये करना बिल्कुल फ्री है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है, आपको पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट हैं और आपने एक बेबी को कंसीव किया हुआ है, वैसे ही आपको आपकी बॉडी में धीरे धीरे बहुत सारे जो है हार्मोन्स बदलाव होते रहते हैं। तो हार्मोन्स बदलाव के चलते चलते बहुत सारे आपकी बॉडी में बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से कुछ ये भी बदलाव होता है। देखिए, जब आपके तीन चार महीना लग जाएगा, तीसरा चौथा महीना लग जाता है, तो उस टाइम आपका जो वज़न है ना बहुत तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। जब आपका वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट होगा, क्योंकि देखिए आपके बेबी जो है उसकी ग्रोथ बढ़ेगी, उसका अच्छे से विकास होगा, तो जाहिर सी बात है कि आपका वज़न भी ना अच्छे से बढ़ने लगेगा। तीसरे चौथे महीने में वज़न बढ़ने लगेगा तो आपको आपके पैरों की तरफ बहुत ज़्यादा दबाव से महसूस होगा, मतलब आपके पैरों पे बहुत ज़्यादा झंझनाहट सी महसूस होगी या फिर पैरों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, आपका पूरा भार जो है आपके पैरों पे पड़ता है। तो ऐसे में आपके पैरों के जो पंजे होते हैं वो बहुत ज़्यादा दर्द करने लगते हैं और साथ ही साथ आपके पैरों के नस चढ़ने की भी प्रॉब्लम होती है। तो बात करी जाए तो ये प्रॉब्लम तो मेरे साथ भी थी, नस चढ़ने वाली। तो नस चढ़ने वाली काफ़ी महिलाएँ बोलती हैं क्या इससे ये पता लगाया जा सकता है कि लड़का होगा या लड़की। तो देखिए, ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी काफ़ी थी मेरे बेटे के टाइम पे, कि मेरे पैर की बहुत ज़्यादा नस चढ़ती थी, ठीक है, और ज़्यादातर ये होता था रात में। तो नस अगर आपकी भी चढ़ रही है देखिए, तो आपको क्या करना है, पहली बात तो मैं एक चीज़ आपको, आपका जो डाउट है उसको भी क्लियर कर दूंगी। पहले आपको ये बताती हूँ कि आखिर इसके रीज़न क्या-क्या होते हैं जो ऐसा होता है। देखिए, जब मुझे नस चढ़ती थी मेरे पैर की बहुत ज़्यादा, तो मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर से पूछा तो डॉक्टर ने बताया कि ये आपकी बॉडी में जो हार्मोन्स होते हैं उनके बदलाव की वजह से ऐसा सब कुछ होता है और कुछ आपके अंदर आ, मतलब कमी होती है, जैसे कि आपकी कैल्शियम की कमी है या फिर आपको कमज़ोरी है, तो इस वजह से भी ये चीज़ होती है, ठीक है। अगर डॉक्टर की माने तो, बड़े बूढ़े लोगों की माने तो बड़े बूढ़े लोग ये बोलते हैं कि नस चढ़ना पैरों में तो ये लड़का होने का लक्षण होता है, लेकिन मैंने आपको देखिए रीज़न बता दिया है।
डॉक्टर ने जो बताया है वो रीज़न बता दिया। और दूसरा, अगर आप बहुत ज़्यादा पैर लटका के बैठे हैं एक जगह पे तो आपके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। दूसरा, अगर आप बहुत ज़्यादा किचन में काम कर रहे हैं खड़े होके, लगातार आप एक जगह पे खड़े हैं और काम कर रहे हैं खड़े खड़े, तो ऐसे में भी आपके पैरों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से आपके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है, ठीक है। तो आपको लगातार कंटिन्यू एक जगह पे बहुत देर तक खड़े नहीं रहना है, ना ही एक जगह पे बहुत देर तक पैर लटका के बैठना है, ठीक है। आपको रेस्ट करते रहता है, बीच बीच में चार से पाँच घंटे जो हैं अपना निकाल लीजिए, सो लीजिए। नींद भी आपको पूरी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो दिन में आप ज़्यादा नहीं तो दो घंटे तो कम से कम सोइए ही, दो घंटे आप दिन में दीजिए। रात में आप आठ घंटे की नींद पूरी ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको भरपूर मात्रा में पानी पीना है, बाहर का कुछ भी तला भुना नहीं खाना है, घर का सिंपल खाना खाना है, हेल्दी खाना खाना है, जिससे कि आपके बेबी को भी अच्छे से हेल्थ हेल्दी हो बेबी और उसको भी कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आपको ये ऑयली वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं तो इससे भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो देखिए ये मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे आपका डाउट जो था वो क्लियर कर दिया। अब बात करते हैं क्या ये जो लक्षण होता है कि लड़का होने का होता है या लड़की होने का होता है। देखिए मैंने आपको डाउट आपका जो था वो क्लियर कर दिया। ये लक्षण लड़का होने का बिल्कुल भी नहीं होता है डॉक्टर के हिसाब से, क्योंकि साइंटिस्ट इन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं मानता है, तो आपको भी इन चीज़ों पे हंड्रेड परसेंट का भी विश्वास नहीं करना चाहिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द हो रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं, आप घर में सबसे बढ़िया जो तेल होता है, जैसे मैं जो यूज़ करती थी, मैं सरसों का तेल जो था वही लगाती थी, क्योंकि देखिए सरसों का तेल जो है हर घर में मिल जाता है, ठीक है। तो आप भी क्या करना है आपको, अगर आपके पैरों में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है तो आप पैरों में सरसों का तेल लगा सकते हैं। दूसरा, हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर सकते हैं, पैरों को फैला के हल्का सा पंजों को दाएँ बाएँ करके थोड़ा सा उससे बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, पैरों में आराम मिलता है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। दूसरा, आप पैरों के नीचे तकिया भी लगा के लेट सकते हैं, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, ठीक है। तो आपको ये करना है और आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा इससे। और बस आपको ये मैंने आपको सारे जो भी डाउट थे वो भी बता दिए, आपको उपाय भी बता दिए। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है पैरों में, बहुत ही ज़्यादा हो रही है, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, हॉस्पिटल जाना चाहिए, आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे आप देखिए लड़का या लड़की का लक्षण कोई भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, तो आपको कभी भी इन चीज़ों पे विश्वास हंड्रेड परसेंट नहीं करना है, ठीक है। इस तरह की वीडियो को केवल एक एंटरटेनमेंट के पर्पज़ से ही देखिए, ठीक है। ये सब एक मिथ है, कहीं सुनी बातें हैं जिन पे जिनको आपको विश्वास नहीं करना है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा ना वीडियो, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और comment करके मुझे ज़रूर बताएं आपका कौन सा महीना चल रहा है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। Bye bye and take care.